आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, 1857 ईस्वी की क्रांति का स्वरूप, नेचर कैसा था, nature of the 1857 revolt. आज हम इसके बारे में बात करेंगे। तो हमने इसको दो चीज़ों में डिवाइड किया है। ज़्यादातर जो विद्वान हैं, जो भी स्कॉलर्स हैं, उनका दो तरह के व्यूज रहते हैं। एक, एक तरफ वाले कहते हैं कि ये sainik vidroh था और दूसरी तरफ वाले कहते हैं ये nagrik vidroh था या हिंदू मुस्लिम एकता का संगठित विद्रोह था। तो इसके बारे में आज हम देख लेते हैं किसके क्या व्यूज हैं और किस आधारों पर हैं, किन किन आधारों पर उन्होंने कहा है कि ये इस वजह से ये sainik vidroh है या nagrik vidroh है। तो आज इसको देख लेते हैं। तो sainik vidroh में देखते हैं John Lawrence, जॉन सीले और Syed Ahmad Khan के अनुसार यह आंदोलन मात्र एक sainik vidroh था। इनका कहना है कि ये आंदोलन एक sainik vidroh था, ये जो क्रांति हुई थी 1857 ईस्वी की। और ये जो nagrik vidroh मानते हैं, हिंदू मुस्लिम संगठित एकता का विद्रोह जो मानते हैं, उनका कहना है, उनमें है v. d. Savarkar, Ashok Mehta और पट्टाभी सीतारामैया। इनकी दृष्टि में यह Pratham Swatantrata Sangram था जिसमें सामान्य नागरिक का महत्वपूर्ण योगदान रहा। यह इसको Pratham Swatantrata Sangram बोलते हैं। ये मात्र sainik vidroh नहीं बोलते, ये sainik vidroh नहीं था, ये, अ, Pratham Swatantrata Sangram भी था। आगे है, इसमें देख लेते हैं सेकंड पॉइंट। इनका मानना था कि सभी स्थानों पर सर्वप्रथम sainikon द्वारा ही आंदोलन शुरू किया गया। जो sainik vidroh मानते हैं, जो इसके समर्थक हैं, उनका कहना है कि, कि सभी स्थानों पर सर्वप्रथम sainik द्वारा ही आंदोलन शुरू किया गया था। अब इनका क्या कहना है, इनकी, इनका कहना अपनी जगह सही है, और ये क्या कहते हैं, यह सही नहीं है, सॉरी, इनका कहना है कि यह सही है कि विद्रोह का तात्कालिक कारण चर्बी वाले कारतूस थे, जो कि sainikon द्वारा ही विद्रोह शुरू किया गया था। चर्बी वाले कारतूस थे जिनका संबंध sainikon से था, किंतु जल्द ही यह आंदोलन एक जन आंदोलन में बदल गया। हाँ, उनका मानना है, इनके समर्थकों का मानते हैं कि ये sainik, sainikon द्वारा शुरू किया गया था, क्योंकि इसका जो तात्कालिक कारण था वो चर्बी वाले कारतूस थे, और कारतूस कौन चला रहा था उस समय? sainik चला सकते थे, नागरिक नहीं चला सकते थे। तो उनका मानना है कि हाँ, ये तात्कालिक जरूर था कारण और sainik था शुरू, शुरुआत में, लेकिन ये बाद में जन आंदोलन बन गया, मतलब पूरा देशवासी इसमें जुट गए। आगे है तीसरा पॉइंट, विद्रोह का तात्कालिक कारण चर्बी वाले कारतूस थे। सही है, इनका मानना बिल्कुल सही है, जिनका प्रत्यक्ष संबंध sainikon से था। अब इनका क्या कहना है, आंदोलन की प्रमुख वजह चर्बी वाले कारतूस नहीं थी, प्रमुख वजह बहुत सारी थी।
ये नहीं कह सकते कि सिर्फ चर्बी वाले कारतूस की वजह से ही सब कुछ नहीं, नहीं, उनके टैक्स सिस्टम, बहुत सारी ऐसी व्यवस्थाएं थी, उनके अत्याचार थे, बहुत सारे ऐसी वजह थी जिनकी वजह से ये आंदोलन धीरे-धीरे विद्रोह की तरफ बढ़ रहा था। तो इसमें आग में घी का काम किया चर्बी वाले कारतूस ने। तो आगे है, आंदोलन की प्रमुख वजह चर्बी वाले कारतूस नहीं थे। अगर ऐसा होता तो उन्हीं कारतूसों का इस्तेमाल Vidrohiyon द्वारा खूब नहीं किया गया होता। मतलब जिन कारतूसों की वजह से ये पूरा मामला शुरू हुआ, अगर ये ऐसा होता कि वजह सिर्फ ये होते तो Vidrohiyon द्वारा उसका इस्तेमाल नहीं किया गया होता, वो उनसे अलग रहते, लेकिन ऐसा नहीं था, वो एक वजह थी स्टार्ट करने की। चौथा है, विद्रोह का प्रस-, विद्रोह का प्रसार संपूर्ण भारत में नहीं हो पाया, जिसका एक कारण sainik वर्गों का सीमित स्थानों पर होना था। इनका अपनी जगह सही है, क्योंकि साउथ में इसका प्रसार बहुत कम था, साउथ इंडिया में देखते हैं तो बहुत कम था, और बहुत सारी ऐसी जगह थी जहाँ पर sainik थे या फिर जिनका जमावड़ा काफ़ी था। उत्तर भारत में और मध्य भारत में इसका काफ़ी आंदोलन आगे बढ़ा था। मतलब ये sainik आंदोलन अगर कहें तो ये अपनी जगह सही है, क्योंकि उत्तर भारत और मध्य भारत में ये काफ़ी फैला था। साउथ की बात करें, पूर्वोत्तर भारत की बात करें तो वहाँ कम था। अगर ये जन आंदोलन होता, इनके अनुसार अगर ये जन आंदोलन होता तो ये पूरे भारत में समान रूप से फैलता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इनका ये तर्क है। आगे क्या कहते हैं, बहादुर शाह द्वितीय, रानी लक्ष्मीबाई, बेगम हजरत महल, नाना साहब, कुंवर जगदीश, इन सभी ने हिंदू मुस्लिम एकता का परिचय देते हुए कंधे से कंधा मिलाकर विद्रोह किया। इनका कहना है कि ठीक है, तुम मान रहे हो कि ये sainik विद्रोह है, इनका कहना है ठीक है तुम मान रहे हो कि sainik विद्रोह है, लेकिन ये लोग तो sainik नहीं थे, ये क्यों शामिल हो गए? कुछ जगह ऐसी थी जहां पर सैनिकों का कुछ मतलब ही नहीं था या sainik थे ही नहीं। ऐसे राजा महाराजा, अन्य किसान, मजदूर, इनमें इस आंदोलन में सभी ने बढ़ चढ़ के भाग लिया, काफी आगे तक निकल गए। अब वो भूल गए थे कि कौन क्या है, कैसे है। उन्होंने बस अंग्रेजों को यहाँ से भगाना था, अंग्रेजों से बहुत ज़्यादा नफरत करने लगे थे, क्योंकि अपनी गरीबी की, अपनी दरिद्रता की वजह जो हमारा आम नागरिक थे हमारे देश के, वो इन सभी की वजह अंग्रेजों को मानते थे और वो यहाँ से इनको भगा देना चाहते थे या हटा देना चाहते थे सत्ता से। तो इन्होंने कहा कि ये लोग तो sainik नहीं थे, तो फिर ये इन, इनको मतलब ये कैसे शामिल हो गए? तो इनका तर्क अपनी जगह बिल्कुल सही है कि ये मात्र एक sainik विद्रोह नहीं था, इसमें दूसरे लोगों का भी, दूसरे समुदायों का भी बहुत ज़्यादा योगदान था। आगे है पांचवा पॉइंट, ईडन वर्क रिव्यू के अनुसार इसका स्वरूप तो sainik था, स्वरूप तो sainik था इसका, जहां भी था sainik को नहीं आगे बढ़ाया इसको, लेकिन अवध में जन समर्थन प्राप्त था इसको। जो अवध था जहाँ पे जिसके हजरत बेगम हजरत महल थी जिसकी शासक, वहाँ पर इसका स्वरूप, इसके स्वरूप को मतलब कह सकते हैं कि इसको जन समर्थन प्राप्त था। वहाँ पर सेना का ज़्यादा वर्चस्व नहीं था, सेना ने ज़्यादा आगे बढ़ चढ़ के भाग नहीं लिया। वहाँ पर आम नागरिक बहुत ज़्यादा उत्साहित थे इस आंदोलन से, बहुत आगे ले, आ, बहुत ज़्यादा उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा था अंग्रेज़ों के प्रति। वो चाहते थे कि इनको जल्दी से जल्दी यहाँ से भगा दिया जाए, क्योंकि वो बहुत कई तरह से हमारे देशवासियों का अपमान कर रहे थे, उनके शासक का अपमान कर रहे थे। ये उन, उन उनको ये चीज़ सही नहीं लग रही थी, इस वजह से उन्होंने बहुत आगे बढ़ चढ़ के इसमें भाग लिया। आगे अगर इसको देखें तो इसके समर्थकों का कहना है कि अवध में मारे गए डेढ़ लाख विद्रोहियों में एक लाख नागरिक थे। अगर डेढ़ लाख में नागरिक थे, डेढ़ लाख में सिर्फ एक लाख नागरिक थे और बाकी बचे हुए सिर्फ sainik या अन्य लोग थे, तो इसको कहा जा सकता है कि ये जन आंदोलन था। इनका भी थोड़ा बहुत मानना है कि इसको अवध में जन समर्थन प्राप्त था, लेकिन इनका कहना है कि ये इसका स्वरूप sainik ही था, नेचर sainik था। अपनी जगह बिल्कुल दोनों सही है। आगे देख लेते हैं, विद्रोह को दबाने में अंग्रेजों को ज्यादा कठिनाई नहीं हुई क्योंकि इसका स्वरूप sainik था। ये अभी भी कह रहे हैं कि इसका स्वरूप sainik था। जन आंदोलन होता तो कठिनाई ज्यादा होती, इनका बिल्कुल सही कहना है कि विद्रोह को दबाने में ज्यादा परेशानी नहीं हुई। अगर ये जन आंदोलन होता तो अंग्रेजों को ज्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ता। अब इनका क्या कहना है नागरिक विद्रोह मानने वालों का, यद्यपि 1844, 1849, 1850, 1852 में भी सैनिकों द्वारा बड़े विद्रोह किए गए, पर बड़े पैमाने पर विद्रोह किए गए, किंतु वह इतने व्यापक स्तर पर नहीं फैल पाए जितना कि 1857 का विद्रोह फैला, जिसका सीधा संबंध जिसका सीधा संबंध हिंदू मुस्लिम एकता और सामान्य जनों के समर्थन से था। अब इन्होंने कहा है, बिल्कुल सही कहा है अपनी जगह पे, कि 1844 में, उनचास में, बावन में, 1850 में भी sainik विद्रोह हुए, लेकिन वो इस लेवल तक क्यों नहीं पहुंचे जितना कि 1857 का विद्रोह जो पहुंचा, मतलब पूरे देश में व्यापक रूप से इसका वो जन समर्थन प्राप्त हुआ। तो ये कह सकते हैं कि ये सिर्फ sainik विद्रोह नहीं था, ये नागरिक विद्रोह था। नागरिकों ने इसमें इतना बढ़ चढ़ के भाग लिया कि इसको देशव्यापी बना दिया। तो अब ये दोनों के तर्क हम देख चुके हैं। अब हम देखते हैं इसका निष्कर्ष क्या निकले, कंक्लूजन क्या है। तो हम कह सकते हैं इन दोनों को ही देखने के बाद कि कंक्लूजन यही हो सकता है कि ये ना तो पूरी तरह से sainik विद्रोह था और ना ही पूरी तरह से नागरिक विद्रोह था। ये इन दोनों दोनों का ही, सैनिकों का और नागरिकों का मिलो मिला जुला विद्रोह था।
इन दोनों ने ही पूरी तरह से बहुत बड़े लेवल पर अपने अपने तरीके से बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के भाग लिया। इसको पूरी तरह से नहीं कह सकते कि nagrik vidroh था या sainik vidroh था, ये दोनों का सम्मिलित विद्रोह था, हिंदू मुस्लिम एकता विद्रोह था। मतलब इसको कई नामों से पुकारा जाए, लेकिन इसमें सभी देशवासियों का पूरा योगदान था। अब हम कह सकते हैं कि ये एक तरह का विद्रोह नहीं था। और हाँ, इसको ये भी कह सकते हैं कि हिंदू मुस्लिम एकता का ये पहला संगठित विद्रोह था और प्रथम स्वतंत्रता संग्राम भी था। तो इसको आराम से कहा जा सकता है इन सभी चीज़ों को देखते हुए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले क्लास में।